Chitranjan Chainpura प्रस्तुत करते हैं गीत सावनपुरिया। मगध में सावनपुरिया का प्रचलन है। विवाहित स्त्रियों को श्रावण मास में श्रावणपुरिया, सिंदूर का पुरिया जरूर भेजा जाता है। यदि वो मैके में है तो ससुराल से आता है और यदि ससुराल में है तो मैके से जाता है। ये सावन का सुहावन पर्व है। तो एक नई नवेली विवाहिता अपनी सखियों से कह रही है कि ऐ सखी, मैं आज कजरी खेलने तुम लोग के संग नहीं जाऊंगी क्योंकि आज मेरा सावनपुरिया आना है। सखी झूला न झूलन हम जाए, ऐतई हमर सावनपुरिया, सैया अपने से बन के सेंदुरिया, लैतन हमर सावनपुरिया। सखी झूला न झूलन हम जाए, ऐतई हमर सावनपुरिया, सैया अपने से बन के सिंदुरिया, लैतन हमर सावनपुरिया। खायब बहुरी बहोर पेन्हब लहंगा पटोर, खायब बहुरी बहोर पेन्हब लहंगा पटोर, खन के गोरी रे कलाई हरी चूड़िया, ऐतई हमर सावनपुरिया। खन के गोरी रे कलाई हरी चूड़िया, ऐतई हमर सावनपुरिया। कच्ची कली कचनार नायब रहली कुमार, तुम लोग के जैसे मैं अब कुमारी नहीं रह गई, मैं विवाहिता हो गई हूं और मेरा सावनपुरिया आने वाला है। कच्ची कली कचनार नायब रहली कुमार, बाबुल घर छूटल बनली बहुरिया, ऐतई हमर सावनपुरिया। बाबुल घर छूटल बनली बहुरिया, ऐतई हमर सावनपुरिया। अखिया फरकित हमर आज, मुंह से कहित लगे लाज। पहले चिट्ठी पत्री का जमाना था, वो भी आने में काफी समय लगता था, आज की तरह मोबाइल तो था नहीं, लेकिन बादलों से संदेश आता था, कबूतरों से संदेश आता था। आज आंखें फरक रही हैं, आज ऐसा लगता है कि मेरा सावनपुरिया आने वाला है। अखिया पूरे सावन मास दुल्हन या विवाहित स्त्रियां, विवाहिता स्त्रियां अपने सावनपुरिया का बाट जोहते रहती है। आज आएगा, कल आएगा। कागा उचरता है, आंखें फरकती है तो समझती है कि आज सावनपुरिया आने वाला है। कि अखिया फरकित हमर आज मुंह से कहिते लगे लाज, पोरे पोर रे बरल झुर झुरिया, ऐतई हमर सावन पुरिया। आज की तरह खुली स्त्रियां नहीं होती थी, बहुत लज्जा में संकोच में जीती थी। कि अखिया फरकित हमर आज मुंह से कहित लगे लाज, पोरे पोर रे बरल झुर झुरिया, ऐतई हमर सावन पुरिया। सावन बरसित रिम झिम मेह, सावन बरसित रिम झिम मेह, अब बिरहिन तड़पित नित दिन देह। साजन दूर है ना। सावन बरसित रिम झिम मेह, बिरहिन तड़पित नित दिन देह, मिलके आज ई मिटायब सब दूरिया, ऐतई हमर सावन पुरिया। कि सावन बरसित रिम झिम मेह, बिरहिन तड़पित नित दिन देह, मिलके आज ई मिटायब हम दूरिया, ऐतई हमर सावन पुरिया। सखी झूला न झूला न हम जाएब, ऐतई हमर सावन पुरिया। सैया अपने से बन के सिंदूरिया, लेतन हमर सावन पुरिया।